नमस्कार, मैं हूं तनु अरोरा, Indian News में आपका स्वागत है। पंडित जवाहरलाल नेहरू कहते थे कि आज के बच्चे ही कल का नया भारत बनाएंगे और यही हमारा भविष्य तय करेंगे। जवाहरलाल नेहरू को बच्चों से प्रेम और लगाव था। उनके इसी प्रेम भावना की याद में भारत में बाल दिवस मनाया जाता है। आज बाल दिवस के इस अवसर पर आइए जानते हैं नेहरू जी के जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें।
भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर 1889 को ब्रिटिश भारत में इलाहाबाद में हुआ था। उनके पिता मोतीलाल नेहरू एक धनी बैरिस्टर जो कश्मीरी पंडित थे। मोतीलाल नेहरू सारस्वत कौल ब्राह्मण समुदाय से थे। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय राष्ट्रीय Congress के दो बार अध्यक्ष चुने गए। उनकी माता स्वरूप रानी थुस्सू, जो लाहौर में बसे एक सुपरिचित कश्मीरी ब्राह्मण परिवार से थी, मोतीलाल की दूसरी पत्नी थी। वह पहली पत्नी की प्रसव के दौरान मृत्यु हो गई थी। जवाहरलाल तीन बच्चों में से सबसे बड़े थे, जिनमें बाकी दो लड़कियां थीं। बड़ी बहन विजया लक्ष्मी बाद में संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी। सबसे छोटी बहन कृष्णा हठी सिंह एक उल्लेखनीय लेखिका बनी और उन्होंने अपने परिवारजनों से संबंधित कई पुस्तकें लिखी। जवाहरलाल नेहरू ने दुनिया के कुछ बेहतरीन स्कूलों और विश्वविद्यालयों में शिक्षा प्राप्त की थी। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा हैरो से और कॉलेज की शिक्षा ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज से पूरी की थी। इसके बाद उन्होंने अपनी लॉ की डिग्री कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से पूरी की। इंग्लैंड में उन्होंने 7 साल व्यतीत किए, जिसमें वहां के फैबियन समाजवाद और आयरिश राष्ट्रवाद के लिए एक तर्कसंगत दृष्टिकोण विकसित किया। जवाहरलाल नेहरू 1912 में भारत लौटे और वकालत शुरू की। 1916 में उनकी शादी कमला नेहरू से हुई। 1917 में Jawaharlal Nehru Home Rule League में शामिल हो गए। राजनीति में उनकी असली दीक्षा 2 साल बाद 1919 में हुई, जब वे महात्मा गांधी के संपर्क में आए। उन्होंने महात्मा गांधी के द्वारा चलाए गए सविनय अवज्ञा आंदोलन और असहयोग आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था।
सन 1947 में भारत को आज़ादी मिलने पर जब भावी प्रधानमंत्री के लिए Congress में मतदान हुआ तो सरदार पटेल को सर्वाधिक मत मिले। उसके बाद सर्वाधिक मत आचार्य कृपलानी को मिले थे, किंतु गांधी जी के कहने पर सरदार पटेल और आचार्य कृपलानी ने अपना नाम वापस ले लिया और जवाहरलाल नेहरू को प्रधानमंत्री बनाया गया। उन्हें वर्ष 1955 में भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेहरू जी ने व्यवस्थित रूप से अनेक पुस्तकों की रचना की है। राजनीतिक जीवन के व्यस्ततम संघर्षपूर्ण दिनों में लेखन हेतु समय के नितांत अभाव का हल उन्होंने यह निकाला कि जेल के लंबे नीरस दिनों को सर्जनात्मक बना लिया जाए। इसलिए उनकी अधिकांश पुस्तकें जेल में ही लिखी गई है। उनके लेखन में एक साहित्यकार के भाव प्रवण तथा एक इतिहासकार के खोजी हृदय का मिला जुला स्वरूप सामने आया है। 29 मई 1964 को जवाहरलाल नेहरू को दिल का दौरा पड़ा, जिसमें उनकी मृत्यु हो गई।
आजाद भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्मदिन को ही बाल दिवस और Children's Day कहा जाता है, क्योंकि नेहरू जी को बच्चे बहुत पसंद थे और बच्चे उन्हें चाचा नेहरू कहकर पुकारते थे। अगर हम नेहरू जी के जीवन को विस्तार से पढ़ें तो हमें उनके जीवन से ढेर सारी सीख पाने को मिलती है। नेहरू जी एक महान स्वतंत्रता सेनानी थे। देश को आजाद कराने के लिए नेहरू जी ने महात्मा गांधी का साथ दिया था। नेहरू जी के अंदर देश प्रेम की ललक साफ दिखाई देती थी। महात्मा गांधी उन्हें एक शिष्य मानते थे जो उनके प्रिय थे। नेहरू जी को व्यापक रूप से आधुनिक भारत का रचयिता माना जाता है। तो ये थी चाचा नेहरू के जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें। बच्चे भगवान का रूप होते हैं। आज का पूरा दिन उन्हीं को समर्पित होता है। पहले के बच्चों और आज के बच्चों में खासा अंतर देखने को मिलता है। आज बाल दिवस के इस खास मौके पर हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ वीडियोस जो आजकल के बच्चों के चंचल स्वभाव को दर्शाते हैं। साथ ही ये भी दिखाते हैं कि वो किस तरह अपनी इस चंचलता से भारत का भविष्य गढ़ रहे हैं। देखिए वीडियोस।
तो ये थी बाल दिवस के इस मौके पर हमारी खास पेशकश। Indian News बाल दिवस के इस मौके पर परिजनों से निवेदन करता है कि बाल दिवस बच्चों के प्रति अपने कर्तव्यों और जिम्मेदारियों के द्वारा उन्हें अपने बच्चों के भविष्य के बारे में सोचने पर मजबूर करता है। इस दिन आप भी शपथ लें कि कभी अपने बच्चों की उपेक्षा नहीं करेंगे। साथ ही सरकार से भी आग्रह करते हैं कि वे बच्चों को मूलभूत सुविधाएं मुहैया कराएं, बाल श्रम और शोषण जैसे गंभीर मुद्दों पर विचार विमर्श करें। आप भी आज के दिन जरूरतमंद बच्चों को भोजन, खिलौने, पुस्तकें और अन्य जरूरी वस्तुएं जरूर बांटें। इसी के साथ मैं तनु अरोरा आपसे विदा लेती हूँ। ऐसी और भी जानकारी के लिए देखते रहिए Indian News, हर पल हर क्षण हर सच।